Hey welcome to back NCERT era educational channel. आज हम देखेंगे basic inorganic chemistry का जो सीरीज चल रहा है उसका क्वेश्चन नंबर सोलह जो है परमाणु atom, इसके बारे में हम पढ़ेंगे। अकार्बनिक रसायन जो बेसिक अकार्बनिक रसायन क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन परमाणु के बारे में पढ़ेंगे। तो देखिए चलते हैं आ, क्या है परमाणु, इसके बारे में देखते हैं। तत्व का वह परमाणु, तत्व का वह छोटा सा छोटा भाग। देखिए कोई तत्व है उसका जितने बार आप छोटा कीजिएगा छोटा से छोटा भाग जो किसी भी रासायनिक अभिक्रिया में भाग ले सकता है। देखिए कोई तत्व है सबसे उसका छोटा भाग, ठीक, तथा वह किसी भी रासायनिक अभिक्रिया में भाग ले सकता है परंतु स्वतंत्र अवस्था में नहीं रह सकता। रासायनिक अभिक्रिया में, रासायनिक रिएक्शन में भाग लेगा लेकिन वह स्वतंत्र नहीं रहेगा, उसको क्या कहते हैं? परमाणु कहते हैं। भारत के महान ॠषि कणाद के अनुसार, देखिए भारत के ही महान ऋषि थे, ऋषि जिनका नाम था कणाद, के अनुसार सभी पदार्थ अत्यंत सूक्ष्म कणों से बने हैं। कणाद के अनुसार क्या था कि सभी पदार्थ अत्यंत सूक्ष्म कणों से बने हैं जिसे परमाणु कहा जाता है। सूक्ष्म कणों को मीन्स हर पदार्थ परमाणु से, मतलब सूक्ष्म कण मीन्स परमाणु, परमाणुओं से मिलकर के बना है। तो परमाणुओं का निर्माण प्रोटॉन, न्यूट्रॉन तथा इलेक्ट्रॉन से मिलकर के हुआ है। देखिए हम इससे पहले इस वीडियो में देख चुके हैं प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन और न्यूट्रॉन के बारे में भी, परमाणु के बारे में देख चुके हैं ना, मीन्स परमाणु के बारे में कुछ बातें कर चुके हैं कि परमाणु में क्या क्या पाए जाते हैं, ये सब बातें कर चुके हैं। तो आप इससे पहले वाले वीडियो को और इससे दो तीन पहले वाले वीडियो को भी आप वॉच कर सकते हैं। और आप शुरू से अगर basic inorganic chemistry सीखना है तो आप शुरू से इसको देखिए इस ता, ताकि आपको अच्छे से समझ में आए अकार्बनिक रसायन। तो देखिए क्या लिखा है यहाँ, परमाणुओं का निर्माण प्रोटॉन, न्यूट्रॉन तथा इलेक्ट्रॉन से मिलकर के होता है, ये हमने पहले जान लिया है, ठीक। परमाणुओं का आकार अति सूक्ष्म व द्रव्यमान बहुत कम होता है। देखिए परमाणुओं का आकार जो होता है बहुत ज़्यादा छोटा होता है एवं द्रव्यमान इसका जो होता है भार वो बहुत कम होता है। परमाणुओं में हाइड्रोजन सबसे छोटा व हल्का होता है। देखिए परमाणु में देखिए बहुत सारे टाइप्स के परमाणु होते हैं ना, हर हर एक तत्व के अगर हम बहुत ज़्यादा उसको बार तोड़ेंगे तो उसका परमाणु जो होंगे तो सबका परमाणु अलग अलग, तो इसी टाइप के परमाणुओं में जो हाइड्रोजन होते हैं, ठीक, उनका जो सबसे छोटा व हल्का होता है कौन? हाइड्रोजन होता है परमाणुओं में, ठीक। इसका त्रिज्या कितना होता है यहाँ देखिए दर्शाया गया है zero point three into ten minus ten minus ten metre के बराबर होता है, ठीक। ऐसा दर्शाया गया है यहाँ कि परमाणुओं का जो हाइड्रोजन परमाणु का जो आकार होता है, इसका त्रिज्या जो होता है three sorry zero point three into ten minus ten metre के बराबर होता है। बीसवीं शताब्दी में आधुनिक खोजों के परिणाम परिणाम स्वरूप जे जे थॉमसन तथा रदरफोर्ड तथा चैडविक आदि वैज्ञानिकों ने यह सिद्ध कर दिया कि परमाणु विभाज्य है। ठीक, देखिए बीसवीं शताब्दी में, ठीक, आधुनिक खोजों के परिणाम स्वरूप, अभी बीसवीं शताब्दी तो आधुनिक खोज मीन्स अभी कुछ समय पहले, ऐसा नहीं है कि ठीक, आ, ऐसा नहीं है कि चार या पाँच साल पहले नहीं, लेकिन आ, कुछ बीसवीं शताब्दी में जैसे कि आधुनिक, अभी भी हम लोग आधुनिक में ही जी रहे हैं, ठीक, तो आधुनिक खोज में ही क्या किया गया था कि खोज के परिणाम स्वरूप जे जे थॉमसन थे, रदरफोर्ड थे, चैडविक थे आदि वैज्ञानिकों ने यह सिद्ध कर दिया कि परमाणु जो है विभाज्य है, इसको और विभाजित कर सकते हैं तथा मुख्य मुख्य मूल कणों से मिल करके बना है। ठीक है, परमाणु जो है मुख्य तीन मूल कणों से मिल करके बना है एवं इन्हें इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन तथा न्यूट्रॉन कहते हैं। अभी हमने यहाँ भी देखा कि परमाणुओं का निर्माण इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन तथा न्यूट्रॉन से होता है और यहाँ भी हम वही पढ़ रहे हैं कि जे जे थॉमसन, रदरफोर्ड एवं चैडविक ने यही बताया कि आ, कि परमाणु जो है विभाज्य, उसको विभाजित कर सकते हैं और तथा ये मुख्यतः तीन कणों से मिलकर के बने हैं। कौन सा? इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन तथा न्यूट्रॉन। प्रमुख मूल कणों का अभिलक्षण, मूल कण प्रतीक आवेश, द्रव्यमान ग्राम द्रव्यमान, ठीक। खोजकर्ता जो है इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन का जो देखते हैं ये इनका अभिलक्षण, तो इसमें देखते हैं कि इलेक्ट्रॉन का यहाँ दिया गया है जिसको जे जे थॉमसन ने आ, बताया था कब, अठारह सौ संतानवे में, एटीन नाइन्टी सेवन में, एवं प्रोटॉन का भी दिया गया है इधर पूरा, तो इनको रदरफोर्ड ने बताया था लेकिन यहाँ डेट नहीं बताया गया है, ठीक। तो ये क्या है कि ये सब जितने भी नंबर्स में देखें, न्यूट्रॉन का भी, ये न्यूट्रॉन, प्रोटॉन तथा इलेक्ट्रॉन का ये अभिलक्षण है, आप यहाँ से देख सकते हैं। तो ये चैडविक ने जो न्यूट्रॉन का दिया था 1932 में, ठीक। अब यहीं तक इसका था परमाणु का। अब इसके आगे समझने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एवं इससे प्रीवियस वीडियो भी देखिए ताकि आपको और अच्छे से समझ में आए। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को लाइक कर लीजिए। Bye bye.
नहीं।